दोस्तो भारत यानि हमारा देश मंदिरों का देश भी काहाज़ता है यहां आप हर दो कदम पर मंदिर को देख सकते हैं हर मंदिर की अपने ही कहानी प्रथमिक्ता और अलग ही इतिहां से जो हर स्रधालूगों को अपनी और आकरसित करता है कोई अमीर हो या गरीब हर कोई भगबान के सरन में अपने सीर सिनवाता है और उनका असिरवात लेता है तोस्तो आज हम आपको ऐसे ही एक मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जहां खुद पूर्ब केप्टन कुल यानी महंदर सिंग धोनी अपना सीर जुकाते हैं उनका मानना है कि अगर वो आज जो कुछ भी है तो मा दिवडी के आसिरवात से ही है इस मंदिर में सिर्फ दोनी का परिवार ही नहीं बलकि भारतिय टीम के गबबर यानी सिखार धवन भी अपनी पतनी के साथ देवी का आसिरवात लेने पहुँचते रहते हैं जी हाँ दोस्तो हम बात कर रहे हैं दिवडी मंदिर के बारे में मा दिवडी का मंदिर राची से करीव 60 किलोमीटर दूर राची टाटा हाइबे जिसे एनेस 33 के नाम से जाना जाता है जिसमें एक जगा तमार है जहां ये मंदिर है जो आज देश बिदेशों में प्रसिद है हलांकी ये मंदिर पहले उतना खास प्रसिद नहीं था लेकिन जब से पूर्ब केप्टन महंदर सिंग धोनी बार-बार माता दिवडी में अपनी हजरी लगाने पहुंशे तो ये मंदिर अस्थानिय लोगों के बीची नहीं बलकी बिश्व बिख्यात हो गया मात दिवडी के मंदिर में देवी काली की मूर्ती है जो करीब साड़े तीन फूट उची देवी 16 भुजाओं वाली है इस मंदिर के अस्थापना के बारे में बताया जाता है कि इस मंदिर के अस्थापना पूर्व मज्धकाल में तकरीबन 1300 इस भी में हुआ सिंग्भुम के मुंडा राजा केरा ने युद्ध में परास्थ होकर लोटते समय की थी कहा जाता है कि देवी ने सपने में आकर राजा केरा को मंदिर अस्थापना करने का आदेश दिया था मंदिर अस्थापना होते ही राजा को उनका राज्य दोबारा प्राप्त हो गया था इस मंदिर को आधिवासी और हिंदू संस्क्रीती का संगम भी कहा जाता है तो दोस्तों ये थे दिवडी मंदिर से जुड़े कुछ रहस्मई बात है आपको ही वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले व